राधे राधे दोस्तों तो आप सब कैसे आप सब बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे और डेली के रूटीन में अपना काम कर रहे होंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सुबह हो गई, कितना ठंडा लग रहा है, जैसे कुहा घर के अंदर ही घुसने वाला है। मतलब अजीब सा देख सकते हैं कितना यहाँ पर ठंडा मौसम किया, इतना ठंडा जैसे लग रहा है कि कुहा हम लोग को मतलब पीछे पीछे आ रहा है। और यहाँ पर देखिए गली में तो लग रहा है कोई आदमी ही नहीं है, इतना ठंडा के वजह से कोई भी नहीं घर से बाहर नहीं निकलता। देख सकते हैं घर के बाहर कोई भी आपको एक आदमी भी नहीं दिखेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा पड़ रहा है। और यहाँ पर देखिए हम गेट पे पता नहीं कौन सा फूल है, लेकिन ये सुंदर लगता है बहुत, इसमें बहुत अच्छा खुशबू आता है, तो हम लगाए हुए हैं। और अब चलिए अंदर, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है। और ये है जब धूप धूपा उग गया उस समय का है। तो मेरे छत पे बहुत सारे अपने आप ही टमाटर का छोटा छोटा पौधा निकल रहा है, तो हम सोचे उसको इसमें लगा देते हैं। तो ये खाली पड़ा था, इसमें हम किचन वेस्ट एक जगह करते थे, तो सोचे अंदर किचन वेस्ट है, ऊपर से मिट्टी दे के उसको लगा देते हैं, क्योंकि टमाटर का पेड़ बहुत सारा आ रहा है तो वो वेस्ट हो जाएगा। तो इसी में हम यही मछली वाला कार्टून में इसको लगा देंगे। और यहाँ पर चेक करते हैं कि कितना अंदर मिट्टी है कि नहीं, जड़ अच्छे से पहुँचेगा कि नहीं। और जब पेड़ नहीं था तो हमको ख़रीद के लाना पड़ा, अब अपने आप ही पेड़ मतलब लगाना था तो नहीं था, और अब नहीं लगाना है तो अपने आप आ रहा है, तो कोई बात नहीं, मिट्टी तैयार कर लिए हैं, लगा देंगे। और यहाँ पर देखिए धा, धान ये फूला हुआ है, मतलब तीन दिन के लिए धान हम गर्म पानी में फुलाए थे और तीन दिन हो गया है, तो आज इसको छान देंगे धो के, और क्योंकि ये धान चूरा कुटाने के लिए है। और हमारे यहाँ चूरा घर पे जो धान होता है उसी से बनाते हैं हम लोग, क्योंकि गांव में रहते हैं तो गांव में बाज़ार से जिसके घर नहीं होता है वहाँ मतलब ख़रीद के खाते हैं, और हम लोग ही तो नहीं होता है, फिर भी हम धान अपना मेरी मम्मी हमको दे दी थी तो वहीं से हम धान लाए हैं, तो उसी का हम चूरा बना रहे हैं, क्योंकि चूरा कितना वहाँ से लाते हैं तो इसीलिए सोचे धान ही ले आते हैं। तो यहाँ पर देखिए धान को छान देते हैं अच्छी तरीके से धो के, क्योंकि दो तीन दिन जो पानी में रहता है तो उसका वो गंदा वाला पानी वाला मतलब पानी में अजीब सा स्मेल आने लगता है गंदा, तो इसलिए धो देते हैं ताकि धोने से इसका वो पानी का जो होता है वो ख़राब निकल जाता है और अच्छा पानी वाला हो जाता है, तो उसमें स्मेल नहीं आता। और अगर यही पानी तीन दिन से जो धान में पानी रहता है उसी के साथ आप धान कुटा दीजिएगा तो चूरा का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए इसको दूसरा पानी से धो धो के मतलब धो रहे हैं और धो के अलग से इसको पानी छान देंगे।
और इसको कम से कम छः सात घंटा के लिए पानी निकलने के लिए मतलब पानी से में से गर जाएगा बोरा में से, तब जाएँगे कुटाने। इससे अच्छा होता है कि चूड़ा आपको एक तो घर का मिल गया और बाहर में मार्केट में पता नहीं कैसा धान क्या कुछ रहता है तो जैसे तैसे रहता है उसी तरीके से चूड़ा बना देते हैं और वही आदमी खाता है। और कभी कंकड़ मिलता है तो कभी पत्थर मिलता है और टेस्ट भी नहीं अच्छा होता। तो अपने आँखों के सामने चूड़ा कुटाता है तो वो अच्छा रहता है और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। कभी आप चूड़ा मिल से गुजरिएगा तो आपको इतना अच्छा खुशबू आएगा कि लगेगा हाँ। लेकिन पहले के ज़माने में तो हमारे मम्मी उम्मी ही हम देखते थे कि घर पे दादी मम्मी चूड़ा कूटते थे, लेकिन अब कहाँ कोई कूटता है। तो यहाँ पर देखिए अब ये चूड़ा कुटा चुका है, अब इसको हम बना लेते हैं। तो इसमें भूसा और खुद्दी उद्दी निकलता है तो पहले हम इसको चलनी से चाल के रख लेंगे। और अभी शाम हो गया है तो आ गया है कुटा के, तो इसको हम पहले बना लेते हैं, नहीं तो फिर बोरा में रहेगा तो मेहदा आ जाएगा और चूड़ा कुरकुर ही अच्छा होता है। तो पहले इसको हम चाल के इस कठौती में रख लेंगे, उसके बाद इसको फटकेंगे। और हमको उतना अच्छा से फटके नहीं आता है, फिर भी थोड़ा बहुत अपना जैसे आता है वैसे कर लेते हैं। नहीं करेंगे तो फिर कौन करने वाले हैं, तो हमको करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए इसको हम फटक रहे हैं क्योंकि थोड़ा बहुत भूसा रह जाता है चालने से भी, तो उसको फटकने से निकल जाता है। और इसी तरीके से बार बार फटकने से सारा साफ हो जाता है कचरा। और नहीं अच्छा से साफ करेंगे तो फिर वो जब खाने में दूध या दही में या फिर किसी तरीके से चूड़ा खाते हैं किसी तरीके से, तो उसी में वो भूसा ऊपर ऊपर आने लगता है, तो अच्छा नहीं लगता है। बच्चा भी, बच्चे बड़े कोई भी नहीं खाना चाहते हैं। तो इसी तरीके से इसको अच्छा से साफ कर लेंगे। है तो उसके लिए हमको तैयार भी होना है। तो चलिए ये हो गया है, तो यहाँ पर आ गए हैं हम। यहाँ देखिए छोटा बच्ची है, इसी का जन्मदिन है, हमारे बगल में ही है। और इसकी इसकी ये मम्मी है, तो इसका जन्मदिन है, इसका नाम कुहू है, ऐसे इसका नाम दिव्यांशी है। तो इसी का ये एक साल की होने वाली है, मतलब एक साल की हो गई है, ये इसका पहला जन्मदिन है। तो हम आ नहीं रहे थे, लेकिन बहुत ये प्रेशर की तो बहुत मतलब कि बहुत बार बोली चलने एकदम। यहाँ पर देखिए तो आ गए हैं। और यहाँ पर इसकी मम्मी केक सजाने में है और ये यहाँ कपूर खाने में है। यहाँ पर देखिए ये बार बार कपूर को मुंह में डाल रही है लेके, इसको लग रहा है कि टॉफी है जैसे, इसीलिए बार बार कपूर खा रही है। और बच्चा है इसको कुछ तो मतलब उतना लूर नहीं, मतलब उसको इसको इतना ज्ञान नहीं है कि हमारे गांव में लूर बोला जाता है, मतलब छोटा बच्चा है उसको बोल दिया जाता है कि लूर नहीं है। आ, तो इसलिए इसको बच्चा छोटा, इसको ज्ञान नहीं है, इसको लग रहा है ये टॉफ़ी है, तो इसलिए बार बार ही कपूर ही खा रही है उठा उठा के। और यहाँ पर अभी इस केक में, केक तो बाहर निकल चुका है और केक काफ़ी सुंदर है। और इधर देखिए फिर ही कपूर खा रही है।
और केक काफ़ी सुंदर है, ये गुड़िया वाला केक है, देखने में भी सुंदर लग रहा है। और यहाँ पर देखिए सब कोई अपना अपना काम कर रहा है और ये भी कपूर खाने में लगी हुई है। और इसको बार बार सब मना कर रहा है, फिर भी नहीं सुन रही है बार बार कपूर ही खा रही है। फिर भी जल्दी जल्दी केक में मोमबत्ती लगा देते हैं और इसका स्टैंड इसका लगाए थे, पर स्टैंड इसको सपोर्ट नहीं कर रहा था, गिर गिर जा रहा था। और ये तो हम बोले फिर इसको कि इसका स्टैंड निकाल के इसी तरह केक ही में ही मोमबत्ती लगा दो, तो वो इसी तरीके से लग गया है। और यहाँ पर देखिए मोमबत्ती भी सारा सज गया है। और यहाँ पर अब सारा कैंडल जला लेंगे, मतलब मोमबत्ती को जला लेंगे। तो यहाँ पर जल चुका है। और ठंडा का दिन है तो बहुत ठंडा भी लग रहा था, लेकिन फिर भी बच्चा का जन्मदिन था तो वो तो मनाएंगे ही। हमारे गांव में इसी तरीके से जन्मदिन मनाया जाता है। तो यहाँ पर सारा मोमबत्ती जला लिए हैं बस। और यहाँ पर अब केक कटेगा तो पहले छोटा बच्ची का आरती कर लेते हैं, मतलब ये कुहू है इसका, इसको इसको प्यार से सब घर में कुहू कहते हैं। तो आरती हो गया है, अब केक कटेगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी दबा दबा ले ताकि जब भी हम ऐसा वीडियो डालें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप हमें कमेंट करके बताइए जब तक केक कट रहा है, आप हमें कमेंट करके बताइए कि किस बच्चे का जन्मदिन है जो मोमबत्ती बुता रहा है, जो जो केक काट रहा है, जो हमारा वीडियो कैसा लगा, कौन सा वीडियो हमारा आपको अच्छा लगा। और यहाँ पर बच्ची का केक भी कट चुका है, छोटा बच्चे का। और हमारे गांव में सारे लोग बड़े बच्चे यहाँ पर जो बैलून टांगा हुआ रहता है उसको लूटने में और उसको फोड़ने में मज़ा मतलब कि ख़राब कर देते हैं, तुरंत भर में ही सब तोड़ फोड़ देते हैं। तो चलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।